स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। चलिए शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न के साथ। पहाड़िया जनजाति निम्नलिखित में से किस जिले के निवासी हैं? A Andhra Pradesh, B Rajasthan, C Madhya Pradesh, D Jharkhand. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी झारखंड। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। झारखंड की पहाड़िया जनजाति का लक्ष्य समुदाय के नेतृत्व वाले बैंकों में देशी किस्मों को जमा करके बीज स्वतंत्रता हासिल करना है। वे मुख्य रूप से झारखंड और पश्चिम बंगाल राज्यों में रहते हैं। वे राजमहल पहाड़ियों के मूल निवासी हैं, जिन्हें आज झारखंड के संताल परगना डिवीजन के रूप में जाना जाता है। उन्हें पश्चिम बंगाल, बिहार और झारखंड की सरकारों द्वारा अनुसूचित जनजाति के रूप में सूचीबद्ध किया गया है। वे माल्टो बोलते हैं, जो एक द्रविड़ भाषा है। वे झूम कृषि करते हैं, जिसमें कुछ वर्षों तक कृषि के लिए वनस्पति जलाकर भूमि साफ करना शामिल है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की पहले प्रश्न के साथ। विश्व धरोहर दिवस कब मनाया जाता है? ए पंद्रह फरवरी, बी चौबीस मार्च, सी अट्ठारह अप्रैल, डी सोलह मई। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी अट्ठारह अप्रैल। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। विश्व धरोहर दिवस के उपलक्ष्य में मध्य प्रदेश पर्यटन राज्य के संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन सूचीबद्ध और अस्थायी विरासत स्थलों में उल्लेखनीय तकनीकी प्रगति का नेतृत्व कर रहा है। ये प्रयास अत्याधुनिक प्रौद्योगिकी के माध्यम से आगंतुकों के अनुभव को बेहतर बनाने के लक्ष्य के साथ साथ धरोहर संरक्षण के प्रति दृढ़ समर्पण को रेखांकित करते हैं। अपनी सांस्कृतिक समृद्धि और विविधता के लिए प्रसिद्ध मध्य प्रदेश गर्व से तीन UNESCO विश्व धरोहर स्थलों का दावा करता है। खजुराहो स्मारक समूह अपनी जटिल कामुक मूर्तियों के लिए प्रसिद्ध है। सांची के स्तूप भारत की सबसे पुरानी पत्थर संरचनाओं में से एक है, जो बौद्ध धर्म का प्रतीक है। भीमबेटका के प्रागैतिहासिक शैल आश्रय प्रारंभिक मानव जीवन को दर्शाने वाले प्राचीन शैल चित्रों से सुसज्जित हैं। अगला प्रश्न है, UNESCO का मुख्यालय कहाँ स्थित है? A Paris, B London, C Amsterdam, D Istanbul. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए पेरिस। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन यानी UNESCO संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष एजेंसी है। इसका उद्देश्य शिक्षा, विज्ञान और संस्कृति में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के माध्यम से शांति का निर्माण करना है। इसका मुख्यालय पेरिस में स्थित है। अगला प्रश्न है, नमामि गंगे कार्यक्रम की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? ए 2012, बी 2013, सी 2014, डी 2015। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी 2014। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। मध्य प्रदेश की कई प्रमुख नदियों में प्रदूषण बढ़ रहा है, जो राज्य के पर्यावरणीय स्वास्थ्य के लिए गंभीर चिंता का विषय है। पिछले पंद्रह वर्षों में लोकसभा, विधानसभा और शहरी निकाय चुनावों में नर्मदा, शिप्रा तथा बेतवा जैसे प्रमुख नदियों की सफाई एक निरंतर मुद्दा रही है।
नमामि गंगे मिशन और राष्ट्रीय नदी संरक्षण जैसे विभिन्न योजनाओं के कार्यान्वयन के बावजूद क्षेत्रीय जनप्रतिनिधियों तथा जिम्मेदार अधिकारियों की रुचि एवं प्रतिबद्धता की कमी के कारण प्रदूषण का स्तर लगातार बढ़ रहा है। नमामि गंगे कार्यक्रम एक एकीकृत संरक्षण मिशन है, जिसे प्रदूषण के प्रभावी उन्मूलन और राष्ट्रीय नदी गंगा के संरक्षण एवं कायाकल्प के दोहरे उद्देश्यों का पूरा करने के लिए जून 2014 में केंद्र सरकार द्वारा प्रमुख कार्यक्रम के रूप में अनुमोदित किया गया था। इसका संचालन जल शक्ति मंत्रालय के जल संसाधन, नदी विकास एवं गंगा संरक्षण विभाग के तहत किया जा रहा है। यह कार्यक्रम एनएमसीजी और उसके राज्य समकक्ष संगठनों यानी राज्य कार्यक्रम प्रबंधन समूहों द्वारा कार्यान्वित किया जा रहा है। नमामि गंगे कार्यक्रम के द्वितीय चरण में राज्यों द्वारा विलंब को कम करते हुए परियोजनाओं को तेजी से पूरा करने और गंगा के सहायक शहरों में परियोजनाओं के लिए बैंक योग्य विस्तृत परियोजना रिपोर्ट तैयार करने पर ध्यान केंद्रित किया जाएगा। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना किस वर्ष शुरू की गई थी? ए 1990, बी उन्नीस सौ पंचानवे, सी 2000 या डी 2004। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी उन्नीस सौ पंचानवे। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। एनआरसीपी वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में शुरू की गई एक केंद्रीय वित्त पोषित योजना है जिसका उद्देश्य नदियों के प्रदूषण को रोकना है। राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना और राष्ट्रीय गंगा नदी बेसिन प्राधिकरण के तहत नदी संरक्षण के कार्यक्रम क्रियान्वित किए जा रहे हैं। राष्ट्रीय गंगा परिषद, जिसे राष्ट्रीय गंगा नदी कायाकल्प संरक्षण और प्रबंधन परिषद के रूप में भी जाना जाता है, ने एनआरजीबीए का स्थान ले लिया है। अगला प्रश्न है, प्रयाग फिलाटेलिक सोसाइटी की स्थापना किस वर्ष की गई थी? ए 2012, बी 2014, सी 2016, डी 2017। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी 2017। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। डाक विभाग एवं प्रयाग फिलाटेलिक सोसाइटी के तत्वाधान में आयोजित कार्यक्रम में प्रयागराज क्षेत्र के पोस्ट मास्टर जनरल ने रामनवमी की पूर्व संध्या पर एक विशेष कवर जारी किया। इसका गठन 21 जुलाई 2017 को इलाहाबाद में सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम 1860 के तहत एक पंजीकृत सोसाइटी के रूप में किया गया था। इसका उद्देश्य सभी आयु समूहों के बीच डाक टिकट संग्रह को बढ़ावा देना है। इसने पूरे भारत से सदस्यता आमंत्रित की है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से छत्तीसगढ़ के किस जिले में सुरक्षा बलों ने 29 नक्सलियों को मार गिराया? A Bilaspur, B Kanker, C Dantewada, D Raipur. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी कांकेर। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। छत्तीसगढ़ में सुरक्षा बलों के सबसे बड़े ऑपरेशन में से एक में कांकेर इलाके में 29 नक्सली मारे गए हैं। इससे पहले ग्रेहाउंड कमांडो ने वर्ष 2016 में एक ऑपरेशन में 30 नक्सलियों को मार दिया था। Greyhounds यह आंध्र प्रदेश में बढ़ते माओवादी खतरे से निपटने के लिए आईपीएस अधिकारी के एस व्यास द्वारा वर्ष उन्नीस सौ नवासी में स्थापित एक विशिष्ट माओवादी विरोधी बल है।
इसके सदस्य गुरिल्ला एवं वन युद्ध नीति में अच्छी तरह से प्रशिक्षित हैं। इस बल के सदस्यों की आयु 35 वर्ष से अधिक नहीं हो सकती। एक बार जब वे 35 वर्ष पार कर लेते हैं तो उन्हें सेवानिवृत्ति तक सिविल पुलिस में शामिल कर लिया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राज्य में भारत में सबसे कम वन और वृक्ष आवरण है? A Haryana, B Uttar Pradesh, C Rajasthan, D Madhya Pradesh. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए हरियाणा। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। पहली राज्यव्यापी वृक्ष गणना के अनुसार हरियाणा में निर्दिष्ट वनों के बाहर लगभग चार दशमलव एक करोड़ पेड़ हैं, जिनमें नीम, शीशम, पीपल, बरगद और नीलगिरी सबसे सामान्य प्रजातियां हैं। राज्य में हरितावरण प्रबंधन के संबंध में सुविज्ञ निर्णय लेने में अधिकारियों की सहायता के लिए लगभग 150 सर्वेक्षक, टैक्सोनोमिस्ट और तकनीकी कर्मचारी तेरह महीने की अवधि के लिए परियोजना में लगे हुए थे। यह वन क्षेत्रों के बाहर प्रत्येक जिले में वृक्षों की संख्या पर डेटा प्रदान करता है। वृक्षों की सबसे अधिक संख्या यमुनानगर, अंबाला, सिरसा, भिवानी और हिसार में पाई गई। फरीदाबाद की गिनती सबसे कम थी, इसके बाद कुरुक्षेत्र, पलवल, गुड़गांव और रोहतक थे। अपने कुल क्षेत्रफल का केवल छह दशमलव सात प्रतिशत हिस्सा कवर करने वाले हरियाणा में भारत में सबसे कम वन और वृक्ष क्षेत्र है। राष्ट्रीय वन नीति का लक्ष्य प्रत्येक राज्य के लिए बीस प्रतिशत कवरेज का है। हरियाणा के बाईस जिलों में से इक्कीस में से बीस प्रतिशत से कम वन और वृक्ष आवरण है। करनाल एक दशमलव आठ प्रतिशत के साथ सबसे निचले स्थान पर है। पंचकुला सैंतालीस दशमलव चार प्रतिशत के साथ सूची में शीर्ष पर है और गुड़गांव बारह दशमलव नौ प्रतिशत के साथ छठे स्थान पर है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय अंतर जिला जूनियर एथलेटिक्स मीट कहाँ आयोजित की गई थी? A Jaipur, B New Delhi, C Bengaluru, D Ahmedabad. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी अहमदाबाद। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। भारतीय एथलेटिक्स महासंघ ने अहमदाबाद में आयोजित राष्ट्रीय अंतर जिला जूनियर एथलेटिक्स मीट के लिए टीमें भेजने में विफल रहने पर पूरे देश के 16 जिला संघों की मान्यता रद्द कर दी है। भारतीय एथलेटिक्स महासंघ यानी ए एफ आई यह भारत में एथलेटिक्स के संचालन और प्रबंधन के लिए सर्वोच्च संस्था है। यह एक गैर सरकारी और गैर लाभकारी स्वायत्त निकाय है। यह वर्ष उन्नीस सौ छियालीस में अस्तित्व में आया। यह महासंघ राष्ट्रीय चैंपियनशिप का आयोजन करता है। भारतीय एथलेटिक्स राष्ट्रीय शिविरार्थियों को प्रशिक्षित करता है। ओलंपिक एशियाई खेलों, सी डब्ल्यू जी विश्व चैंपियनशिप, एशियाई चैंपियनशिप तथा अन्य अंतर्राष्ट्रीय बैठकें विभिन्न आयु वर्गों के लिए राष्ट्रीय चैंपियनशिप आयोजित करता है। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत में सबसे अधिक जीआई टैग उत्पादों वाला अग्रणी राज्य है? A Bihar, B Tamil Nadu, C Kerala, D Uttar Pradesh. इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।